आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, question में दिया है two point charge plus Q and minus Q are held at minus one minus a comma zero and a comma zero respectively of a x y coordinate system. तो एक्स वाई coordinate system में हमने रखा हुआ है उनको, ठीक है। तो, तो आपका मान लो कि ये आपका एक्स वाई coordinate system है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि हमने माइनस ए पर माइनस ए कॉमा जीरो पर एक हमने चार्ज रखा हुआ है और दूसरा चार्ज हमने रखा हुआ है प्लस ए कॉमा जीरो पर, ठीक है। और माइनस ए कॉमा जीरो पर आपका प्लस क्यू चार्ज है और माइनस क्यू चार्ज आपका है ए कॉमा जीरो पर। तो पहला आंसर, पहला ऑप्शन है कि the electric field at all point on the axis है सेम डायरेक्शन। तो देखो होगा क्या कि ये जो आपको एक्सिस दी गई है, इस एक्सिस पर क्या होगा कि इसकी वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी किसी भी पॉइंट पर, आप इस पॉइंट पर देख लो तो इस डायरेक्शन में होगी क्योंकि प्लस चार्ज से अवे होती है, और माइनस क्यू चार्ज से इस डायरेक्शन में होगी। और किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर अगर मान लो आप कोई दूसरा पॉइंट ले लो, ये पॉइंट ले लो, तो इसमें से जो ज़्यादा होगा उसकी डायरेक्शन में हो जाएगी। अब क्योंकि यहाँ सीधी सी बात है माइनस क्यू चार्ज ज़्यादा है तो इस डायरेक्शन में होगी इलेक्ट्रिक फील्ड। अगर आप इस पर्टिकुलर पॉइंट की बात करोगे तो क्यू की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इधर होगी, इसकी वजह से इधर होगी, तो यहाँ पर दोनों सेम है तो ये जीरो हो जाएगा, और यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में होगी। तो हमने ये देखा कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो अलग-अलग जगह पर अलग-अलग डायरेक्शन में है, ठीक है। तो ये मतलब कि एक्सिस पर सेम डायरेक्शन, ये तो गलत हो गया क्योंकि हर एक पॉइंट का अपना अलग-अलग होगा। अगर ये डोमिनेट करेगा तो इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, अगर ये डोमिनेट करेगा तो इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, क्योंकि इस पॉइंट पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो इस डायरेक्शन में होगी क्योंकि ये प्लस क्यू डोमिनेंट है, ठीक है। तो मतलब ऑप्शन वन गलत हो गया। E at all points on the Y axis is along I. तो देखो वाई एक्सिस में देखो कोई भी आप एक पर्टिकुलर पॉइंट ले लो ये, तो इस पॉइंट पर देखो इसकी वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो ऐसे जा रही होगी, ठीक है। ये इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगी आपकी प्लस क्यू की वजह से, और माइनस क्यू की वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो ऐसे जा रही होगी, ठीक है। तो ये माइनस क्यू की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड हो गई। तो दोनों की ओवरऑल इलेक्ट्रिक फील्ड किस डायरेक्शन में हो जाएगी, इस डायरेक्शन में, क्योंकि वाई कंपोनेंट एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे तो एक्स कंपोनेंट की वजह से इस डायरेक्शन में रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड बचेगी, ठीक है। इसकी वजह से तो आई में समझ में आ रहा है। अब दूसरा पॉइंट लेते हैं निगेटिव वाई एक्सिस, तो इसकी वजह से देखो यहाँ पर क्या हो रहा होगा कि यहाँ पर जो आपका ये पॉइंट होगा इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज से अवे लगती है तो अवे इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में, और इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड जाएगी इस डायरेक्शन में।
तो यहाँ पर भी देखो क्या हो रहा होगा कि जो रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो आई में लग रही होगी। तो यानी कि आई कैप की तरफ इसकी भी डायरेक्शन है, क्योंकि इसके वाई कंपोनेंट्स एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, ठीक है। तो हमने ये देखा कि वाई एक्सिस में इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगी वो आई कैप की डायरेक्शन में होगी, ठीक है। सबकी डायरेक्शन किधर रहेगी, इधर, ओके। और अगर आपको ये एंगल थीटा पता है तो ई रिजल्टेंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू ई कॉस थीटा, ठीक है। यहाँ पर भी अगर आपको ये एंगल थीटा पता है तो ई रिजल्टेंट की वैल्यू हो जाएगी टू ई कॉस थीटा। तो यानी कि ऑप्शन टू आपका करेक्ट है, ठीक है। ऑप्शन थ्री में क्या है कि positive work is done in bringing a test charge from infinity to the origin. तो देखो जो इन्फिनिटी होता है यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, जीरो, ठीक है। और आप जो ओरिजिन की बात करें तो ओरिजिन पर पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, ये भी जीरो होगा, क्योंकि दोनों चार्जेस सेम डिस्टेंस पर हैं और दोनों अपोजिट हैं। तो कोई भी दो चार्जेस हैं, अगर वो कोई भी दो चार्जेस अगर अपोजिट हैं और किसी पॉइंट से सेम डिस्टेंस पर हैं तो पोटेंशियल डिफरेंस उस पॉइंट पर क्या हो जाएगा, जीरो, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस का फॉर्मूला ही यही होता है कि के क्यू बाई आर. तो अगर ये पॉजिटिव चार्ज है तो के क्यू बाई आर प्लस का के क्यू बाई आर, तो क्यू यहाँ पर निगेटिव है तो दोनों का सम क्या हो जाएगा, जीरो। तो यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है, यहाँ पर भी जीरो है, तो आप जीरो पोटेंशियल डिफरेंस से जीरो पर जाओगे तो वर्क डन कितना होगा, जीरो। तो यहाँ पर उसने पॉजिटिव वर्क डन बोला है तो ये भी इनकरेक्ट हो गया, ऑप्शन फोर इनकरेक्ट ऑटोमेटिकली हो गया, ठीक है। Thank you.
Class 6-12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।